हेलो स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में हम क्लास टेंथ यूपी बोर्ड का जो मैथ का पेपर है आठ सौ बाईस D W question number two का सॉल्यूशन देखेंगे। पार्ट वाइज इस पूरे पेपर का सॉल्यूशन हो रहा है। क्वेश्चन नंबर वन और जितने बहुविकल्पी प्रश्न है उसको ऑलरेडी अपलोड कर दिया गया है। इस वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर टू का कंप्लीट सॉल्यूशन देखेंगे। तो चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें ताकि सारे क्वेश्चन आप अच्छे से मिला सकें। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू को। क्वेश्चन नंबर टू आपका कह रहा है कि किन्हीं पाँच खंडों को हल कीजिए। तो इसमें छह क्वेश्चन है, मैं यहाँ पे पूरे छह क्वेश्चन आपको सॉल्व कराऊँगा। आपको कोई भी पाँच ही क्वेश्चन सॉल्व करने थे, एक एक क्वेश्चन चार चार नंबर के हैं। तो दूसरे के ए में दो पार्ट दिया है, दो दो नंबर का, बाकी सब में एक एक पार्ट है। तो दूसरे का ए का जो पहला पार्ट है, कह रहा दर्शाइए कि एक धनात्मक विषम पूर्णांक फोर क्यू प्लस वन या फोर क्यू प्लस थ्री के रूप का होता है, जहाँ क्यू एक क्या है, पूर्णांक है। तो देखते हैं कि इसका स्टेटमेंट कैसे लिखना है। ये जो आपका क्वेश्चन दिया गया है, पहले चैप्टर का क्वेश्चन है और इस तरह के क्वेश्चन यूक्लिड विभाजन परिमेयिका से लगते हैं। यहाँ पे हमने मान लिया है कि माना ए कोई धनात्मक पूर्णांक तथा बी इक्वल टू फोर है। अब कहोगे सर आप बी इक्वल टू फोर ही क्यों मान रहे हैं, कुछ और क्यों नहीं मान रहे हैं? तो इसका देखो बाबू लॉजिक ही होता है, जो हमें लाना होता है फोर क्यू प्लस वन या फोर क्यू प्लस थ्री के फॉर्म में पूछा है। अगर ये कहता है three Q plus one, three Q plus three, तो यहाँ पे बी की वैल्यू हम क्या मान लेते, थ्री मान लेते। लेकिन यहाँ four Q plus one, four Q plus three के फॉर्म में लाना है, इसलिए बी की वैल्यू हम क्या मान लिए हैं, फोर मान लिए हैं। अभी ध्यान से देखेंगे, ए कोई धनात्मक पूर्णांक तथा बी क्या है, फोर है। लिखेंगे इसलिए यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम से या परिमेयिका से। आप जानते हो कि यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम या परिमेयिका होता है A equals to B Q plus R, जहां आर जो होता है जीरो से बड़ा, जीरो या जीरो से बड़ा, लेकिन बी से क्या होता है, छोटा। बी क्या होता है, जिससे भाग दिया जाता है। ए क्या है, जिसमें भाग दिया जाता है, ठीक है। ये भाज्य होता है और ये क्या होता है, भाजक होता है, और ये शेषफल होता है। भाज्य बराबर भाजक गुणे भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल धन शेषफल, ये वाली कंडीशन से यहाँ पे काम होता है, ठीक है। तो हम ए बराबर, आप देखो b की वैल्यू फोर पता है, जब इस फॉर्मूले में हम रखेंगे a equals to four Q plus क्या हो जाएगा आर, बी की वैल्यू पता हमें है। अब चूंकि ध्यान से देखें यहाँ पे b की वैल्यू हमने फोर लिया है, और नियम क्या होता है, कभी भी जो शेषफल होता है जिससे भाग देते हैं उस उससे हमेशा क्या होगा, छोटा, जीरो या जीरो से बड़ा। तो जब b की वैल्यू फोर है तो r की मैक्सिमम वैल्यू यानी शेषफल जो आ सकता है, या तो जीरो आएगा, या तो वन आएगा, या तो टू आएगा, या तो थ्री। यानी ये जो कोई एक नंबर है उसमें जब हम चार से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर या तो जीरो आ सकता है, या तो एक आ सकता है, या तो दो, या तो तीन, ठीक है। इस नियम के अकॉर्डिंग कभी भी जिससे भाग देते हैं रिमाइंडर उतना तो आएगा नहीं, अगर चार ही रिमाइंडर होता तो फिर कट नहीं जाएगा, तो इसलिए जिससे भी भाग देते हैं रिमाइंडर हमेशा उससे कम होगा। अब यही आर की वैल्यू एक एक करके हम कहाँ रखेंगे, समीकरण एक में। तो जब एक में जीरो रखोगे four Q plus R, R की वैल्यू जीरो रखोगे सिर्फ फोर क्यू बचेगा। आर की वैल्यू जब वन रखोगे तो A equals to four Q plus one, two रखोगे four Q plus two, three रखोगे फोर क्यू प्लस थ्री हो जाएगा। और ए वाला कंडीशन हमें नहीं मिलेगा, ये गलती से हो गया क्योंकि हमें थ्री तक ही रखना है तो फोर वाला कंडीशन नहीं मिलेगा। तो यहाँ भी इस कंडीशन को लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, ये नहीं मिलेगा, सिर्फ हमें जीरो वन टू और थ्री रखेंगे। अब ध्यान से आगे देखें, अब हम फोर क्यू की अगर बात करें तो फोर क्यू को हम लिख सकते हैं two into two Q, two into two Q, तथा फोर क्यू प्लस टू की बात करें तो फोर क्यू को हम लिख सकते हैं two into two Q plus two. अब दो दोनों में कॉमन करेंगे two in bracket two Q plus one, तो यहाँ से हम देख रहे हैं कि फोर क्यू और फोर क्यू प्लस टू दोनों में टू कॉमन आ रहा है। टू कॉमन आने का मतलब ये दो से डिविजिबल है, और कोई भी नंबर जब दो से डिविजिबल होता है तो वह एक क्या होता है, सम संख्या होता है। वह एक क्या होता है, सम संख्या होता है। ये फोर क्यू वाला नहीं लेना था। तो हम क्या देख रहे हैं कि four Q, four Q plus one, four Q plus two and four Q plus three में फोर क्यू और फोर क्यू प्लस टू क्या है, सम संख्या है। तो इस प्रकार से बचा क्या अभी सब में four Q plus one, four Q plus three, तो लिखेंगे यहाँ four Q, four Q plus two, ये नहीं रहेगा, सम पूर्णांक है, इसलिए एक धनात्मक विषम पूर्णांक फोर क्यू प्लस वन या फोर क्यू प्लस थ्री के रूप का होता है। तो इस तरीके से इसका स्टेटमेंट लिखना था। आई होप आपको अच्छे से समझ आ गया हो। दूसरे का दूसरा क्वेश्चन कह रहा है आठ सौ सड़सठ और दो सौ पच्चीस का मौस यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का प्रयोग करके ज्ञात कीजिए। ये भी पहले चैप्टर के पहले एक्सरसाइज का ही क्वेश्चन है। आठ सौ सड़सठ और दो सौ पच्चीस का मौसम निकालना, लेकिन यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का प्रयोग करके। छोटा सा एक क्वेश्चन है, इसको भी देखते हैं। आ, यहाँ पे लिखा गया है आठ सौ सड़सठ और दो सौ पच्चीस। चूंकि यहाँ पे हम दिखाएंगे जो स्टेप होता है लिखने का, लिखेंगे 867 is greater than 225, यानी आठ सौ सड़सठ जो है दो सौ पचपन है, इसलिए आठ सौ सड़सठ और 225 पर यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का प्रयोग करने पे। और यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम होता क्या है, ए बराबर बी क्यू प्लस आर, अभी इसके पहले वाले क्वेश्चन में बताया गया है। तो बड़े नंबर को छोटे नंबर से डिवाइड करते हैं। आप छोटे क्लासेस में जिस प्रकार मेथड पढ़े थे वही है, ज़्यादा कुछ है नहीं। आठ सौ सड़सठ को दो सौ पच्चीस सौ दो सौ पचपन से भाग देंगे तो दो सौ पचपन से भाग देंगे तीन बार में जाएगा, जो कि सात सौ पैंसठ होगा, चार बार में आठ सौ सड़सठ से ज़्यादा हो जाएगा, इसलिए थ्री बार में लेंगे। तो जब सबटेक करेंगे वन हंड्रेड टू बचेगा।
तो आपको पता है भाज्य बराबर भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल धन शेषफल के रूप में लिखेंगे तो भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल धन शेषफल, यानी ए बराबर ये आपका होता है ए, इसे क्या बोलते हैं, ए बोलते हैं, इसे बोलते हैं बी, और इसे क्या बोलते हैं क्यू, और ये नीचे वाला होता है आर. तो इस प्रकार से 255 गुणे तीन प्लस एक सौ दो करेंगे आठ सौ सड़सठ मिलेगा। लिखेंगे चूंकि 102 जीरो के बराबर अभी नहीं आया, और जब तक ये जीरो के बराबर नहीं आएगा ये परिमेयिका आपको क्या करना है, लागू करते रहना। तो लिखेंगे पुनः 255 और 102 पर, ये पूरा स्टेटमेंट, ये पूरा लाइन ही लिखेंगे, 255 और 102 पर यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम प्रयोग करने पे। तो बड़ा ए है छोटा ए है, 255 पे जब हम 102 से भाग देंगे तो दो बार में गया 204, घटाए तो क्या आ गया इक्यावन आ गया। तो 255 बराबर 102 गुणे दो प्लस इक्यावन करेंगे 255 आ जाएगा। फिर यहाँ पे देखना है कि इक्यावन जो आपका आर की वैल्यू है, जो रिमाइंडर है वो जीरो नहीं आया, तो जब तक रिमाइंडर जीरो नहीं आए प्रोसेस लगाएंगे। पुनः लिखेंगे 102 और इक्यावन पर, कहाँ कहाँ, 102 और इक्यावन पर यूक्लिड विभाजन परिमेय का प्रयोग करने पे, तो 102 को जब इक्यावन से भाग देंगे दो बार में कट जाएगा, रिमाइंडर क्या आ गया, जीरो आ गया। तो जिससे भाग देने पे, लास्ट में जिससे भाग देने पे आपका रिमाइंडर जीरो आता है वही होता है एच सी एफ यानी कि मौसा। तो लिखेंगे यहाँ शेषफल शून्य प्राप्त होता है, इसलिए यूक्लिड विभाजन परिमेय का यहाँ समाप्त होती है। अतः यानी देयरफॉर एच सी एफ जो आपका आ गया आठ सौ सड़सठ और दो सौ पचपन यानी मौसा इसका कितना आ गया, इक्यावन आ गया। तो आई होप ये भी क्वेश्चन आपका सही हो और अच्छे से समझ आया होगा। कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। क्वेश्चन नंबर टू का सी है, कह रहा है बिंदु A minus two comma two और बी टू कॉमा एट को जोड़ने वाले रेखाखंड ए बी को चार बराबर भागों में विभाजित करने वाले बिंदुओं के निर्देशांक ज्ञात करने हैं। एक रेखा ए बी है, उसको चार बराबर भागों में विभाजित करने वाले बिंदुओं के निर्देशांक ज्ञात करने हैं। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इसे देखेंगे कि इसका सॉल्यूशन कैसे होगा। क्वेश्चन में दिए गए इंफॉर्मेशन के अनुसार यहाँ पे आप देख सकते हो कि एक ए है, ए का निर्देशांक क्या था माइनस टू कॉमा टू, और दूसरा बिंदु बी है जो जिसका निर्देशांक था टू कॉमा एट। कह रहा है इसको चार बराबर भागों में विभाजित करने वाले बिंदुओं के निर्देशांक। तो चार बराबर भागों में विभाजित करने का मतलब है ये यहाँ पे आपका क्या ले लिया गया सी डी ई। क्या क्या ले लिया गया है आपका सी डी ई, एक दो तीन चार, यानी कि एक रेखा को चार बराबर भागों में विभाजित करने वाले कितने बिंदु होंगे, तीन बिंदु होंगे। एक माना गया सी है, दूसरा डी है और तीसरा क्या माना गया है, तीसरा माना गया ई। यही सी डी और ई है जो इसको चार बराबर भागों में क्या करे, विभाजित कर रही है, और इन्हीं बिंदुओं का हमें क्या करना है, निर्देशांक ज्ञात करना है। तो ध्यान से देखिए, कह रहा है कि ये चारों बराबर हैं। अगर हम मान लें एक पार्ट, इसे भी एक पार्ट, पार्ट का मतलब रेशियो वन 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 है, रेशियो सबका समान होगा। अगर दो पर्सन या चार पर्सन या दस पर्सन आपस में इक्वल है, कोई भी वस्तु या कोई भी अमाउंट आपस में इक्वल है तो उनका रेशियो क्या होगा, सेम होगा। वन मान लिया गया, वन मान लिया गया, वन मान लिया गया, वन। तो जब आपको सी कैलकुलेट करना होगा तो यहाँ से लेके यहाँ तक रेशियो वन लेंगे और फिर यहाँ से लेके यहाँ तक का रेशियो वन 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 क्या ले लेंगे, थ्री लेंगे। इसी प्रकार जब आपको डी निकालना है तो ए से लेके बी के बीच का रेशियो टू हो जाएगा और फिर डी से लेके बी के बीच का रेशियो टू हो जाएगा। यानी तब एम वन की वैल्यू टू लेंगे, एम टू की वैल्यू टू लेंगे। X one Y one X two Y two, A B तो सेम होगा, बदलेगा क्या, केवल एम वन एम टू। और फिर जब आपको क्या निकालना हो, ई निकालना हो तो यहाँ ए से लेके ई तक A one one one, M one की वैल्यू थ्री हो जाएगा और ई और बी के बीच का रेशियो वन यानी एम टू हो जाएगा। बहुत ही सिंपल है। हम मान लिए माना ए बी को चार बराबर भागों में बांटने वाले बिंदुएँ क्रमशः सी डी एवं ई। देखो मैथ के क्वेश्चन में जब भी आता है तो उसे पहले समझना होता है कि सॉल्व कैसे करना है, उसके बाद तो इजी होता है। यहाँ पे लिख देंगे वी नो दैट, हम जानते हैं बिंदु X one comma Y one तथा एक्स टू वाई टू को एम वन संबंधी एम टू के अनुपात में विभाजित करने वाले बिंदु के निर्देशांक। बिंदु का निर्देशांक क्या होता है, एम वन एक्स टू, कहीं एम वन एम टू की जगह पे एम है और एन ले लिया जाता है तो उसमें कंफ्यूज नहीं होना है। M one X two plus M two X one by M one plus M two comma M one Y two plus M two Y one by M one plus M two. तो बिंदु सी के निर्देशांक निकालना है, तो सी निकालना है तो एम वन की वैल्यू वन है और एम टू की वैल्यू क्या है, थ्री है। इसमें रखिए एम वन, एम वन की वैल्यू वन है, एक्स टू, एक्स टू अगर देखें तो टू है, plus M two, M two की वैल्यू क्या है, थ्री है, थ्री प्लस सॉरी इंटू होगा, एक्स वन की वैल्यू, एक्स वन की वैल्यू यहाँ देखें तो माइनस टू है, by M one plus M two, M one, M one की वैल्यू आपका क्या है, एम वन की वैल्यू वन है और एम टू की वैल्यू थ्री है। फिर इसी प्रकार एम वन की वैल्यू वन है, वाई टू की वैल्यू आप देख सकते हैं क्या दिया हुआ है, एट है, plus M two, M two की वैल्यू थ्री है और वाई वन की वैल्यू यहाँ से देख सकते हैं टू, अपान में M one plus M two यानी वन प्लस क्या हो जाएगा थ्री, बस हो गया आपका टू वन जा आपका टू हो गया, थ्री का माइनस टू में करेंगे तो माइनस सिक्स और थ्री वन क्या हो गया फोर, कॉमा आठ का एक में करेंगे आठ, तीन दूना आपका हो जाएगा छह, तीन एक कितना हो गया चार हो गया। अब छह में दो को घटाएँगे तो क्या बचेगा, माइनस चार बटेगा बट्टे चार, आठ में आठ प्लस छह जोड़ेंगे तो आठ छह चौदह बट्टे कितना हो गया चार। ठीक है, अब कटने वाले हैं काट लेते हैं, इसे काटेंगे तो फोर बाई फोर तो ये माइनस का वन आ जाएगा और four fourteen by four two seven जा फोर्टीन और टू टू जा फोर, तो ये आ गया बिंदु सी के निर्देशांक। इसी प्रकार अगर आप निकालना चाहते हैं बिंदु डी का तो लिख लेंगे बिंदु डी का निर्देशांक, बिंदु डी का निर्देशांक।
फार्मूला क्या होता है? एम वन एक्स टू अब बस समझ लेते हैं एम वन एम टू यहाँ पे अब जब डी निकालना है तो एम वन की वैल्यू भी टू है और एम टू की वैल्यू भी टू है। बाकी X one Y one X two Y two तो बदलना नहीं है। तो रखेंगे एम वन एम वन की वैल्यू टू है into M two M one X two X two की वैल्यू टू है plus M two M two की वैल्यू भी टू है एम टू और फिर क्या होता है? M two X one X one की वैल्यू आपका क्या है? माइनस का टू है। By M one plus M two यानी टू प्लस टू, नीचे फोर हमेशा आएगा। फिर एम वन एम वन की वैल्यू टू है, वाई टू की वैल्यू आपका एट है, plus M two Y one, M two की वैल्यू टू है, वाई टू की वैल्यू आपका क्या है, वाई टू की M two Y, M one Y two, M one Y two, M two Y one, M two की वैल्यू टू और वाई वन की value two by two plus two. This implies दो दूना आपका क्या हो गया चार, दो का दो में गुणा करेंगे तो माइनस चार और दो प्लस दो आपका हो जाएगा चार, आठ दूना हो जाएगा सोलह, दो दूना आपका चार हो जाएगा, दो दो कितना हो गया चार। तो यहाँ से अगर देखें चार में चार घटाएँगे जीरो, जीरो बट्टे चार का मतलब जीरो हो गया, सोलह चार बीस चार तो पांच आ जाएगा, ठीक है। अब इसी प्रकार से एक और जो बचा है ई, उसका भी निकाल के यहाँ पे बता देते हैं क्या आएगा। अब जब आपके ई के निर्देशांक निकालने हैं तो ई के निर्देशांक निकालने के लिए देख सकते हैं एम वन की वैल्यू टू, यहाँ ए से लेके ई तक का ratio one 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 three हो गया और एम टू की वैल्यू क्या लेंगे वन, बाकी X one Y one X two Y two value same होगा। तो एम वन, एम वन की वैल्यू थ्री, एम वन और फिर X two plus M two आपका X one by M one plus M two, M one Y two plus M two Y one by X M one plus M two, तो थ्री टू जा आपका हो जाएगा सिक्स, वन का माइनस टू में करेंगे माइनस टू हो जाएगा, टू टू जा आपका हो गया फोर, मतलब दो प्लस दो चार हो गया, आठ थ्री की चौबीस हो जाएगा, एक और दो का गुणा करेंगे एक में दो का तो दो हो जाएगा बट्टे चार। अब यहाँ ध्यान दें छह में दो को घटाएंगे तो चार बट्टे चार हो गया, चौबीस और दो कितना हो जाएगा छब्बीस बट्टे चार, तो ये तो कट जाएगा, ये वन आ गया आपका, ठीक है, और इसे काटेंगे दो से तो ये तेरह बट्टे कितना आ जाएगा दो। तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन को सॉल्व करना। दूसरे का डी है, कह रहा है एक भिन्न का अंश उसके हर से तीन कम है, यदि अंश और हर दोनों में दो दो जोड़ा जाता है तो नई भिन्न तथा मूल भिन्न का योग उनतीस बट्टे बीस हो जाता है। तो आपको बताना है कि मूल भिन्न क्या होगा। चार नंबर का ये भी क्वेश्चन है। तो चलिए देखते हैं कि भिन्न से रिलेटेड जब भी क्वेश्चन आता है उसे कैसे सॉल्व करते हैं। भिन्न से जब रिलेटेड जब कभी भी कोई भी क्वेश्चन आता है तो हमेशा उसमें अंश हर मान के ही सॉल्व करना होता है, ठीक है। क्वेश्चन यहाँ पे आप देखेंगे तो भिन्न से रिलेटेड क्वेश्चन हमने मान लिया, माना भिन्न का हर एक्स है। अब ये भी क्वेश्चन हो सकता है सर अंश आपने पहले क्यों नहीं माना है। यहाँ क्वेश्चन आप अगर ध्यान से पढ़ेंगे तो क्वेश्चन में कह रहा है कि एक भिन्न का अंश उसके हर से तीन कम है, उसके हर से कितना कम है, तीन कम है। यही रीजन है कि पहले हम क्या मान रहे हैं, हर मान रहे हैं। तो जब आपने माना कि भिन्न का अंश यक्स है और अंश कह रहा है कि हर से तीन कम है, इसलिए भिन्न का जो अंश हो जाएगा x माइनस क्या हो जाएगा थ्री। यहाँ x के जगह पे y मानते तो y माइनस क्या हो जाता, थ्री हो जाता, ठीक है। तो इसलिए हर भी हो गया और अंश भी पता चल गया। तो भिन्न आपको पता है कि अंश बट्टे हर के रूप में होता है, तो अंश x माइनस थ्री है, हर x है, तो भिन्न आपका क्या हो जाएगा x minus three by x, ठीक है। ये इक्वेशन फर्स्ट मान लिया गया। अब आगे अगर क्वेश्चन में आप ध्यान से पढ़ो तो कह रहे हैं यदि अंश और हर दोनों में दो जोड़ा जाता है, यदि अंश और हर दोनों में दो जोड़ा जाता है तो नई भिन्न तथा मूल भिन्न का योग उनतीस बट्टे बीस है। यही समझना है, जब दो जोड़ा जा रहा है तो हम दो जोड़ेंगे, यहाँ पे लिखेंगे अब नाउ मीन्स होता है अब अंश एवं हर में दो जोड़ने पर प्राप्त भिन्न, अंश और हर में क्या जोड़ रहे हैं, दो जोड़ रहे हैं, तो ध्यान देंगे x minus three by x भिन्न तो यही है, तो उसके अंश में भी दो जोड़ दे रहे हैं और हर में भी दो जोड़ दे रहे हैं, तो x माइनस थ्री, थ्री में और प्लस टू यानी कि x माइनस वन हो जाएगा और नीचे क्या बचा x प्लस टू। अब क्वेश्चन में क्या कह रहा था कि जो मूल भिन्न है और नया भिन्न मिला है दोनों का योगफल उनतीस बट्टे बीस है, तो मूल भिन्न अगर आप देखें मतलब जो प्राप्त भिन्न है x minus one upon x plus two और मूल भिन्न क्या है x minus three by x, इन दोनों का योग करने पे किसके बराबर हो जा रहा है उनतीस बट्टे बीस के बराबर हो जा रहा है, एक क्वेश्चन के अनुसार, एक क्वेश्चन में दिया हुआ कंडीशन है, ठीक है। अब x प्लस टू एक्स का एलसीएम तो x x प्लस टू ही आएगा, इसका गुणा इसमें और इसका गुणा इसमें, x का x में करेंगे x स्क्वायर, x का माइनस वन में होगा तो माइनस एक्स हो जाएगा, फिर x प्लस टू का x माइनस थ्री में, तो पहले x का x माइनस थ्री में करते हैं, x का x में हुआ एक्स स्क्वायर और फिर x का माइनस थ्री में करेंगे माइनस थ्री एक्स, टू का x में होगा टू एक्स और टू का माइनस थ्री में करेंगे six is equal to nine, उनतीस बट्टे बीस है ही। अब देखिए एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर इन दोनों को ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा x square x square two x square, minus x है माइनस थ्री है तो थ्री और वन माइनस फोर हो गया, माइनस फोर में टू को सब्ट्रैक्ट करेंगे माइनस टू एक्स और माइनस का सिक्स है, एक्स का एक्स में गुणा करेंगे एक्स स्क्वायर, एक्स का टू में हुआ टू एक्स। अब क्रॉस मल्टीप्लीकेशन, इसका गुणा इसमें और इसका गुणा इसमें, बीस का टू एक्स स्क्वायर में करेंगे फोर्टी एक्स स्क्वायर, बीस दूना चालीस एक्स और बीस छह के एक सौ बीस, एक्स स्क्वायर का उनतीस में किए तो उनतीस एक्स स्क्वायर और टू एक्स का उनतीस में किए तो fifty eight x equal to ये आ गया। अब इस पूरे पार्ट को इधर भेज देंगे, forty x square minus forty x minus one hundred twenty plus इधर आया माइनस का उनतीस एक्स स्क्वायर प्लस है जब उधर गया बराबर के तो minus fifty eight x equal to zero, जब सब उधर चला गया तो इधर क्या बचा जीरो बचा। अब चालीस एक्स स्क्वायर उनतीस एक्स स्क्वायर है, ये दोनों एक्स स्क्वायर प्लस माइनस घटाएंगे ग्यारह एक्स स्क्वायर होगा, माइनस का फोर्टी एक्स है और माइनस का फिफ्टी एट है, माइनस माइनस ऐड हो जाएगा साइन माइनस का ही रहेगा, तो चालीस और अंठावन ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा अंठानवे एक्स, ठीक है।
और ये आपका है ही माइनस का one hundred twenty is equal to zero. अब रूल क्या होता है, यह द्विघात समीकरण बन गया। तो द्विघात समीकरण में फैक्टर करने के लिए, गुणनखंड करने के लिए हम करते क्या है, जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट होता है उसका गुणा हम करते हैं अचर पद में। तो 11 का 120 में गुणा करेंगे कितना आ जाएगा, 1320 आएगा। अब इस अंठानवे एक्स को मध्य पद को ही तो तोड़ते हैं, इस अंठानवे एक्स को दो ऐसे भागों में तोड़ना है कि गुणा करें तो 1320 आए और घटाए तो अंठानवे एक्स आ जाए। तो जब फैक्टर करके आप सेट करोगे तो 110 में जब 12 का गुणा करोगे तो आ जाएगा 1320 और 110 में 12 घटाएँगे तो क्या आ जाएगा अंठानवे। चूंकि माइनस है तो ये घटाने पे लाना होता है, अगर ये प्लस होता है तो जोड़ने पे। Eleven x square ninety eight को लिख दिए one hundred ten minus twelve x, फिर सॉल्व करेंगे तो नाइनटी एट एक्स आ जाएगा, minus one hundred twenty is equal to zero. Eleven x square question सब भी सॉल्व करिए, स्टेप बाय स्टेप करते जाएँगे, गलत होने के चांसेस नहीं होते हैं। अब minus one hundred ten x हो जाएगा, माइनस का माइनस में गुणा हुआ प्लस, ये बच्चे बहुत जल्दबाज में गलती कर देते हैं, ये साइन नहीं चेंज करते हैं, तो माइनस जब भी बाहर आएगा अंदर का साइन चेंज हो जाएगा, minus minus plus twelve x minus one hundred twenty equal to zero. इन दोनों में देखिए इलेवन कॉमन है अंक में और वेरिएबल में एक्स स्क्वायर एक्स है तो यानी एक्स कॉमन होगा, इलेवन एक्स तो इलेवन निकल गया, एक एक्स निकला बचा एक्स, और इलेवन टेन जा वन हंड्रेड ट्वेंटी क्योंकि एक्स तो पहले ही ले लिए। इन दोनों में ऐसा कॉमन करना होता है कि ये जो पहले ब्रैकेट में है वही आ जाए, तो सिंपल हम देख रहे हैं ट्वेल्व कॉमन करेंगे यहाँ एक्स बचेगा, ट्वेल्व टेन जा वन हंड्रेड ट्वेंटी, देखिए दोनों सेम आ गया। अब अगले स्टेप में एक्स माइनस टेन हम कॉमन करेंगे तो एक्स माइनस टेन निकल गया, यहाँ बचा इलेवन एक्स प्लस का twelve equal to zero. If अब दोनों को जीरो के बराबर करते हैं, पहले इस टर्म को और फिर इस टर्म को। If x minus ten equal to zero तो माइनस इधर आया क्या हो गया, प्लस हो गया। इसे नहीं लेंगे क्योंकि एक्स की वैल्यू निगेटिव आएगी और निगेटिव वैल्यू पॉसिबल नहीं होता है, कोई भी नंबर निगेटिव नहीं होता है। अतः यहाँ पे मूल भिन्न क्या माना गया था, x minus three by x, तो एक्स की वैल्यू टेन है, ten minus three by ten यानी सेवन बाई टेन आपका क्या आ जाएगा, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर था। क्वेश्चन नंबर टू का ई जो क्वेश्चन है, क्योंकि हम लोगों ने टू के डी तक सॉल्व कर चुका है तो इस वीडियो में हम ई को सॉल्व करेंगे। यहाँ पे कह रहा है ई चित्र में ए बी और सी डी केंद्र ओ वाले एक वृत्त के दो लंबवत व्यास हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो ए बी और सी डी ये लंबवत व्यास दिए हुए हैं। ओ डी छोटे वृत्त का व्यास है, ओ डी क्या है, छोटे वृत्त का व्यास है। और साथ में कह रहा है ओ ए सेवन सेंटीमीटर दे दिया है। कह रहा है कि ओ ए की जो वैल्यू है, ओ ए कितना दे दिया है, सेवन सेंटीमीटर। तो लघु और दीर्घ वृत्तों के क्षेत्रफलों का अनुपात ज्ञात करना है। जो लघु वृत्त है और जो दीर्घ वृत्त है इनके क्षेत्रफलों का अनुपात क्या होगा ये हमको बताना है। तो देखते हैं कि इसका सॉल्यूशन कैसे होगा। क्वेश्चन में जो फिगर आपका दिया गया था यहाँ पे बना लिया गया है, ए नीचे उसमें दिया था और बी ऊपर दिया था, तो मैं यहाँ पे ए ऊपर कर दिया हूँ, कोई उससे मतलब नहीं है। आपका ए बी और सी डी क्या है, व्यास है, ये बड़े वृत्त का व्यास है। तो व्यास है तो सेंटर इसका ओ है, अगर ये सेंटर है तो ओ ए O B O C O D आपके क्या हो जाएंगे, रेडियस होंगी, और रेडियस आपका आपस में बराबर होगा। तो ये बताइए ओ ए दे दिया है, ओ ए कितना दे दिया है, सेवन सेंटीमीटर। क्वेश्चन में दिया है ए बी दीर्घवृत्त का व्यास है, ए बी क्या है, ए बी दीर्घवृत्त का व्यास है, चाहे ए बी कहो चाहे सी डी कहो। और ओ डी, ओ डी आपका क्या है, ओ डी लघु वृत्त का व्यास है। तो ये बताइए O A O B O C O D आपस में बराबर, जब ये सेवन है तो ए ए बी क्या हो जाएगा, सेवन हो जाएगा। यानी छोटे का, छोटे सर्कल का जो आपका डायमीटर हो जाएगा वो भी क्या हो जाएगा, सेवन। तो बिकॉज ओ ए दे दिया सेवन सेंटीमीटर और ये बड़े का है तो बड़े के लिए हम आर रेडियस यूज कर ले रहे हैं। ओ ए चाहे ओ ए कहो चाहे ओ डी कहो, ये दोनों बराबर होंगे सेवन सेंटीमीटर, और ओ डी छोटे के लिए रेडियस होगा इसलिए डायमीटर होगा। ओ डी क्या होगा, छोटे सर्कल के लिए डायमीटर होगा, इसलिए रेडियस क्या होता है, डी बाई टू, यानी कि सेवन बाई टू, यानी छोटे वृत्त का, छोटे सर्कल का जो रेडियस होगा, त्रिज्या होगा सात बट्टे क्या हो गया, दो। अब हम दोनों वृत्तों के क्षेत्रफलों का अनुपात निकालें। वैसे क्वेश्चन में आपका पूछा था कि पहले लघु एवं दीर्घ वृत्तों के क्षेत्रफलों का अनुपात, यहाँ पे मैंने क्या कर दिया है, दोनों वृत्तों के क्षेत्रफलों का अनुपात। तो वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर। तो बड़े वृत्त के लिए पाई कैपिटल आर स्क्वायर, छोटे वृत्त के लिए पाई आर स्क्वायर छोटा स्मॉल आर, पाई से पाई कट गया, कैपिटल आर की वैल्यू क्या है, सेवन है, तो यहाँ पे सेवन रख दिया गया। स्मॉल आर की वैल्यू सेवन बाई टू है तो सेवन बाई टू, सेवन का square forty nine, seven by two का square forty nine by four, forty nine से फोर्टी नाइन कट जाएगा, फोर ऊपर चला गया, तो कितना आ जाएगा फोर बाई वन, यानी फोर इज टू वन। तो अगर ये ध्यान से देखें तो ये, ये जो रेशियो निकला है बड़े वृत्त और छोटे वृत्त का रेशियो है, पहले बड़े वृत्त और बाई छोटे वृत्त का रेशियो है। हमें क्वेश्चन में कहा था लघु एवं दीर्घ वृत्तों के क्षेत्रफलों का अनुपात, तो उल्टा हो जाएगा वन इज टू क्या आ जाएगा फोर या वन बाई फोर हो जाएगा। तो आई होप आपको बहुत आसानी से क्वेश्चन समझ आ गया होगा। क्वेश्चन नंबर टू का एफ है, कह रहा है निम्नलिखित बारंबारता बंटन का माध्य ज्ञात कीजिए। ये वर्ग अंतराल दे दिया, बारंबारता दे दिया और इसका क्या आपको निकालना है, मध्य मान, सॉरी माध्य निकालना है। तो माध्य निकालते हैं, देखते हैं इसका सॉल्यूशन। ये क्वेश्चन जो था आपका दूसरे का एफ, थोड़ा सा बच्चों को बहुत बच्चे कंफ्यूज करके अलग अलग मेथड लगा दिए हैं। ये क्वेश्चन सिर्फ और सिर्फ डायरेक्ट मेथड से ही लगेगा। ऐसा क्यों मैं कह रहा हूँ, देखो डिफरेंट यहाँ देख रहे हैं बीस से साठ, इनके बीच चालीस है, साठ से सौ, इसके बीच भी चालीस है, लेकिन अगला देख रहे हैं सौ से एक सौ पचास, तो इसके बीच का डिफरेंस पचास हो गया। फिर एक सौ पचास से ढाई सौ, ढाई सौ से तीन सौ, तो इन तीनों में सौ का डिफरेंस है, यहाँ पचास का है, इन दोनों में चालीस का है। तो अगर हम दूसरा कोई भी मेथड लगाएंगे, चाहे आप स्टेप डेविएशन मेथड लगाएँ, यानी कल्पित माध्यम विधि द्वारा लगाएँगे तो किसी भी मतलब प्रत्यक्ष मेथड से छोड़ के, डायरेक्ट मेथड से छोड़ के किसी भी और तरीके से लगाओगे तो उसमें h की जरूरत पड़ेगी और h इसमें डिफाइन नहीं हो पाएगा। हम 40 लेंगे कि 50 लेंगे कि 100 लेंगे, इसलिए इस क्वेश्चन को हमें डायरेक्ट मेथड से, यानी कि कौन सा formula, x bar equal to sigma F I X I by sigma F I से ही लग पाएगा। ठीक है, तो ये वर्ग अंतराल दिया था, वर्ग अंतराल की सहायता से मध्यमान निकाल लिया गया। मध्यमान पता है कि निम्न सीमा प्लस उच्च सीमा को जोड़ के दो से भाग देंगे, साठ और बीस अस्सी, अस्सी का आधा चालीस, साठ और सौ जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा एक सौ साठ, एक सौ साठ का आधा करेंगे अस्सी हो जाएगा, सौ और एक सौ पचास जोड़ेंगे ढाई सौ, उसका आधा एक सौ पच्चीस, तो फिर सौ और दो सौ पचास हो जाएगा चार सौ, आधा दो सौ, ढाई सौ प्लस तीन सौ पचास आपका हो जाएगा चार, चार जो जो छह सौ, छह सौ का आधा तीन सौ, ऐसे ये होगा एट हंड्रेड, दोनों को ऐड करेंगे हाफ हो गया फोर हंड्रेड, तो ये हो गया मध्यमान। मध्यमान को एक्स आई से रिप्रेजेंट करते हैं। बारंबारता आपका दिया हुआ है जिसे एफ आई से कहते हैं, seven five six ten twelve two three, इन सबको ऐड करेंगे उसे ही कहते हैं समेशन ऑफ एक्स आई, यानी बारंबारताओं का योग बोला जाता है। ये आ गया पैंतालीस। अब हम क्या निकालना होता है प्रत्यक्ष विधि में, एफ आई एक्स आई, यानी कि दोनों का प्रोडक्ट, चालीस में सात का गुणा किए दो सौ अस्सी, अस्सी में पांच का गुणा करेंगे चार सौ, एक सौ पच्चीस में सोलह का गुणा करेंगे दो हजार, दो सौ में बारह का गुणा करेंगे चौबीस सौ, और फिर इसी प्रकार से तीन सौ में दो का गुणा किए छह सौ, चार सौ में तीन का गुणा किए बारह सौ, सबको जोड़ देंगे तो ये होता है एफ आई एक्स आई का योगफल, यानी summation of X I into X I. ये आ गया छह हजार आठ सौ अस्सी। लिख देंगे we know that, हमें पता है माध्य यानी एक्स बार से रिप्रेजेंट करते हैं, फार्मूला होता है sigma F I by X I, X F I into X I by sigma F I. तो इनकी वैल्यू है six thousand eight hundred eighty, छह हजार आठ सौ अस्सी बट्टे पैंतालीस, भाग देंगे एक सौ बावन दशमलव आठ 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 आता रहेगा, यही आपका क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। तो I hope आप में ज्यादा बच्चे इसको सही करके आए होंगे, अगर कंफ्यूज नहीं हुए होंगे तो। फिर मिलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन में, तब तक के लिए थैंक यू.